Hello friends, I am doctor Kamla Upadhyay. आप सभी का tension gone notes चैनल में स्वागत है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें और हमारी नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। फ्रेंड्स, आज का लेक्चर polymorphism in coelenterata पे है। तो चलिए इसके बारे में हम डिटेल में जानें कि हम polymorphism किसे बोलेंगे और coelenterata में polymorphism किस तरह से देखने को मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं। So friend, polymorphism in Coelenterata को जानने के पहले हम इस वर्ड का मीनिंग जान लें कि ये polymorphism आखिर है क्या। तो पॉली मीन्स इन ग्रीक इसका मीनिंग होता है मैनी, एंड मॉर्फी का मतलब है फॉर्म, यानी कि बहुत सारे फॉर्म्स ये शो करते हैं। ठीक है, अब ये बहुत सारे फॉर्म किस तरह से हो सकते हैं? तो अगर इन केस ऑफ हम एनिमल्स अगर हम देखते हैं, जैसे आपने हनी बी को देखा है, तो हनी बी का आपने हाइव देखा है, उसमें ये पूरा एक ग्रुप के साथ में रहते हैं, है ना। तो ग्रुप में साथ में रहते हुए आपने देखा है कि इनमें जो काम करने के लिए जो कई तरह के इनके अंदर जो काम होते हैं इनके आपस में, तो उसमें जैसे सफाई का काम है, कोई पॉलन ग्रेन लाने का काम कर रहा है बाहर से, ठीक है, कोई जो है कोई भी हनी बी बना रही है, कुछ छोटे ब्रूड्स को देख रही हैं, तो इस तरह से काम का एक तरह से इसमें बंटवारा कर दिया गया है, लेकिन स्पीशीज एक ही है। ठीक है, तो ये तो हो गया जेनेटिक polymorphism, यानी कि एक स्पीशीज है लेकिन उसमें ही उन्होंने अपने काम का बंटवारा कर दिया है। ठीक है, तो इसे हम कहेंगे जेनेटिक polymorphism. लेकिन coelenterata के केस में देखो, इसमें भी polymorphism देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है कि स्पीशीज, कई अलग-अलग स्पीशीज आकर के एक साथ कॉलोनी फॉर्म में रहते हुए काम का बंटवारा कर लेते हैं। अब यानी कि यहाँ पे भी डिवीजन ऑफ लेबर यहाँ पे भी देखने को मिलता है। तो इस तरह से जो ये polymorphism शो करते हैं उसको हम coelenterata में इसको हम देख रहे हैं। और ये इसमें एक अलग तरह का, मतलब एक इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर है coelenterata का। तो इस वजह से हम लोग इसको अपने syllabus में पढ़े हैं, polymorphism in coelenterata. तो देखो जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, when more than one type of individuals which differ in form and function occurs in the same species. ठीक है, जैसे कि एक या एक से ज्यादा फॉर्म और फंक्शन वाले जो एनिमल अगर सेम स्पीशीज में एक साथ में रहते हैं और अलग-अलग काम को करते हैं तो उसे हम क्या कह रहे हैं यहाँ पे, polymorphism. तो यहाँ पे भी polymorphism, ये अलग-अलग इंडिविजुअल हैं लेकिन ये अपने जो डिवीजन ऑफ लेबर है यानी कि काम का बंटवारा उसको शो कर रहे हैं। ओके, अब नेक्स्ट हेडलाइन देखिए, लिखा है why coelenterates are differ in polymorphism, कि सीलेंट्रेट्स में जो ये polymorphism है ये अलग क्यों है, क्यों एनिमल से इसको अलग रखा गया है।
तो सीलेंट्रेट के केस में डिफरेंट इंडिविजुअल्स यानी कि अलग-अलग इंडिविजुअल या इसे हम यहाँ पे जॉइड्स भी कहते हैं, तो ये एक साथ में मिल करके एक कॉलोनी फॉर्म में रहते हैं और polymorphism का इम्पोर्टेंट फीचर जो कि इसका हाइड्रोजोअन कॉलोनी है, हाइड्रो यानी कि वाटर में रहने वाली जो कॉलोनीज हैं सिलेंट्रेट्स की, वो इस फीचर को शो करती हैं। ओके, तो ये इसका एक पिक्यूलियर कैरेक्टर, कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। चलिए अब देखें कि फॉर्म्स ऑफ polymorphism की polymorphism के क्या-क्या कौन-कौन से फॉर्म हो सकते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा कि ये जो हाइड्रोजोआ, हाइड्रोजोआ जो कॉलोनी है ये या तो सिंगल हो सकती है या फिर ये कॉलोनी फॉर्म में रह सकते हैं। तो इसमें दो तरह से दो मेन टाइप इंडिविजुअल इसमें हो सकते हैं, या तो ये इंडिविजुअल polyps होंगे पॉलिप फॉर्म में या फिर मेड्यूसी फॉर्म में। इस सेगमेंट में आप लोगों को पॉलिप और मेड्यूसी फॉर्म आप लोगों को दिखाया गया, जैसे कि फिगर वन में आप देखेंगे जहाँ पे स्काइफिस्टोमा लिखा हुआ है। ये जब आप ऑरेलिया के डेवलपमेंट की स्टेजेस देखते हैं तो उसमें ये स्टेज आती है जिसे कि हम स्काइफिस्टोमा लार्वा भी बोलते हैं। तो ये इसका पॉलिप फॉर्म है। देखो तो पॉलिप फॉर्म में आप देख रहे हैं कि इसका एक एंड जो है नीचे डिस्टल एंड इसका इसके बेस से जुड़ा हुआ रहता है और जो दूसरा एंड है वो फ्री एंड रहेगा, उससे इसके टेंटिकल्स निकले रहते हैं। तो ये इस फॉर्म को हम कहेंगे इसका पॉलिप फॉर्म, जबकि जो मेड्यूसॉइड फॉर्म है वो इसकी एडल्ट स्टेज है। तो एडल्ट स्टेज में ये मेड्यूसॉइड फॉर्म इसको कहा जाएगा क्योंकि ये इसकी सेक्सुअल फॉर्म है। जबकि जो पॉलिप फॉर्म है, यहाँ पे जो फिगर ए आप देख रहे हैं, ये इसकी ए सेक्सुअल फॉर्म है, यानी कि इस मेथड से ये ए सेक्सुअली ये रिप्रोड्यूस करता है और जो इसकी मेड्यूसॉइड फॉर्म है वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग फॉर्म है। वहीं फिगर टू में आप लोगों को दिखाया गया है हाइड्रेक्टीनिया, ये एक एनिमल है, ये इसकी एक छोटी सी कॉलोनी दिखाई गई है जिसमें आपको polyps भी दिखाए गए हैं और साथ में इसकी जो मेड्यूसी बन रहे हैं इस polyps से ही आगे जब मेटामॉर्फोसिस होती है तो उससे बडिंग के थ्रू ये इसमें medusa बनते हैं, तो वो यहाँ दिखाया गया। साथ ही गोनेंजियम और गोनोजोइट, यहाँ पे इस फॉर्म को हम कहेंगे गोनेंजियम और गोनोजोइट, जिससे कि आगे जाके फाइनली मेड्यूसी बनते हैं। तो ये आपके लिए एक सिंपल एक आपको आइडिया आ जाए कि हम पॉलिप किसे कह रहे हैं और medusa किसे कह रहे हैं, उसके लिए यहाँ पे आप लोगों को फिगर दिखाया गया है। आगे हम थोड़ा और डिटेल में इसके बारे में जानेंगे कि आखिर पॉलिप क्या है, मेड्यूसी क्या है, इनकी इंपॉर्टेंस क्या है polymorphism में। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सो फ्रेंड्स, polyps हम किसे कहेंगे? देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, a polyp has a tubular body with a mouth surrounded by tentacles at one end, other end is blind and usually attached by a pedal disc to the substratum. ठीक है, तो जैसा कि मैंने अभी आपको पिछले सेगमेंट में आपको बताया ही कि जो पॉलिप है, आपने देखा उसकी बॉडी कैसे ट्यूबुलर थी, ट्यूब लाइक थी, और उसका जो माउथ वाला रीजन है उसके चारों ओर से आपने देखा टेंटिकल्स निकले हुए थे, जैसे आपने ऑरेलिया के केस में आपने देखा पॉलिप जिसको हमने स्काइफिस्टोमा बोला।
और इसका जो ये वाला एंड है जहाँ पे कि इसका माउथ है वो फ्री रहेगा, जबकि जो इसके नीचे वाला बेस वाला हिस्सा है वो किसी सबस्ट्रेटम से या उसकी जो पर्टिकुलर जो उसकी कॉलोनी है उसके साथ में वो जुड़ा रहेगा, ठीक है। तो ये हमने पॉलिप के बारे में जाना। और medusa किसे कहेंगे, देखो medusa is a bowl और umbrella shaped body with marginal tentacle and mouth centrally located on a projection और manubrium of the lower concave surface, ठीक है। तो आपको medusa को समझने के लिए सबसे इजीएस्ट मेथड है कि जैसे मैंने आप लोगों को डेवलपमेंट ऑफ ऑरेलिया आप लोगों को बताया था, या morphology and structure of Aurelia मैंने आप लोगों को बताया, तो आपने उसकी मॉर्फोलॉजी में आपने देखा कि ऑरेलिया की बॉडी कैसी है, अम्ब्रेला शेप है, है ना, या आप उसको बाउल शेप भी बोल सकते हैं। तो आपने देखा था कि उसके चारों ओर उस अम्ब्रेला के किनारे पर आपने देखा था कि टेंटिकल्स निकले हुए हैं, ठीक है। तो medusa कैसा है, अम्ब्रेला शेप्ड है, उसके चारों ओर मार्जिनल टेंटिकल्स हैं, और आपने उसके कॉन्केव अंदर वाले हिस्से में आपने देखा था कि एक मैन्यूब्रियम के साथ में उसका माउथ अटैच्ड होता है, ठीक है, तो उसका कॉन्केव सरफेस हो गया। तो ये हम medusa के बारे में हम ये लिख सकते हैं। अगर आपको medusa के बारे में प्रॉपर नहीं आ रहा है तो आप इमेजिन करिए जो आपने मॉर्फोलॉजी ऑफ ऑरेलिया को पढ़ा है। Okay, now let's see the importance of polymorphism, कि polymorphism की इंपॉर्टेंस क्या है। तो यहाँ पे लिखा हुआ देखिए, जैसे polymorphism is essentially a phenomenon of division of labour. जैसा कि मैंने आपको बताया ही पिछले सेगमेंट में कि जो polymorphism है उसमें बेसिकली हम क्या स्टडी कर रहे हैं, डिवीजन ऑफ लेबर, यानी कि काम का बंटवारा, अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग इंडिविजुअल। लेकिन हमने सिलेंट्रेट के केस में क्या देखा था कि अलग-अलग स्पीशीज के इंडिविजुअल आके कॉलोनी फॉर्म में रह रहे हैं और उनमें काम का बंटवारा हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से फिर हमने इसके टाइप्स देखे थे कि polyps हैं और मेड्यूसी हैं। तो polyps का देखो क्या काम है, polyps are concerned with feeding, protection and sexual reproduction, ठीक है। यानी कि जो polyps हैं ये मेनली इनका काम क्या रहेगा, फीडिंग में, यानी कि फूड वूड प्रोवाइड करेंगे। दूसरा प्रोटेक्शन में, यानी कि इनमें टेंटिकल्स वगैरह हैं, तो ये क्या करेंगे, उसका बचाव करेंगे उस कॉलोनी का। और साथ ही एसेक्सुअल Reproduction को भी ये शो करेंगे, जैसे कि हमने अभी ऑरेलिया की जो डेवलपमेंट की स्टेज थी उसमें देखा था कि वो जो उसके polyps हैं स्काइफोस्टोमा, वो एसेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग फॉर्म है उसकी, ठीक है। जबकि वही आगे जाके डेवलप होकर के जब उसके सेगमेंट्स में इफायरी लार्वी के फॉर्म में जब वो कटता है तो उसके बाद वो फाइनली एडल्ट फॉर्म में ऑरेलिया में यानी कि अपने मेड्यूसॉइड फॉर्म में कन्वर्ट होता है। जबकि जो मेड्यूसॉइड फॉर्म है ये सिर्फ सेक्सुअल Reproduction को शो करेगी। ओके, तो आपको क्या याद रखना है इंपॉर्टेंस ऑफ polymorphism में कि ये डिफरेंट डिफरेंट जो स्पीशीज़ के इंडिविजुअल्स हैं वो एक साथ आके रहते हैं, एक कॉलोनी फॉर्म में रहते हैं, उनमें काम का बंटवारा होता है। और साथ ही ये दो तरह के जो इसमें इंडिविजुअल्स होते हैं polyps एंड मेड्यूसी, तो इनका काम अलग-अलग है। जैसे पॉलिप का काम मैंने बताया फीडिंग में है, प्रोटेक्शन में है एंड एसेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गन्स है, ठीक है।
और इसके अलावा जो मेड्यूसी है वो सिर्फ सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग फॉर्म को शो करेगा, यानी कि जो medusa यानी कि अडल्ट फॉर्म जो बनेगी तो उसमें इसके sex cells sperms and ova भी बनेंगे, उसके थ्रू ये आगे जाके Reproduction इसमें होगा। ओके, यानी कि जाइगोट बनेगा, फ्यूजन होगा, जाइगोट बनेगा, देन उसमें मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला, ये सारी स्टेजेस आते हुए ये इसका सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग फॉर्म है। चलिए अब देखें कि जो polyps हैं उनमें क्या-क्या मॉडिफिकेशन हो सकते हैं, यानी कि उसमें कौन-कौन से तरह के इंडिविजुअल्स हो सकते हैं। तो ये तीन तरह के हो सकते हैं। जैसे पहला है गैस्ट्रोजॉइड्स, या इन्हें हम फीडिंग पॉलिप भी कह रहे हैं। तो जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है फीडिंग पॉलिप, यानी कि ये, ये वो इंडिविजुअल्स हैं जो कॉलोनी को फूड प्रोवाइड करेंगे और इनमें एक माउथ रहेगा और साथ ही इनमें लॉन्ग टेंटिकल्स भी लगे रहेंगे, तो उसे हम कहेंगे गैस्ट्रोजॉइड्स। नेक्स्ट इसका जो फॉर्म है उसे हम कहेंगे डेक्टाइलोजॉइड्स, या इसे कहते हैं प्रोटेक्टिव पॉलिप। तो जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि ये इनमें किसी भी तरह का इनमें माउथ नहीं रहेगा और इनमें यूजुअली एक लंबा बेसल टेंटिकल होता है और इनका काम है जो कॉलोनी है उसको प्रोटेक्ट करना दूसरे जीवों से। थर्ड है इसमें गोनोजॉइड्स। गोनोजॉइड्स या इनको रिप्रोडक्टिव पॉलिप भी कहते हैं। तो गोनो यानी कि जिसमें कि इसमें सीड्स वगैरह बन रहे हैं, यानी कि आगे Reproduction में जो काम आ रहे हैं उस तरह के इसमें इंडिविजुअल्स बन रहे हैं, तो उसे हम कहेंगे गोनोजॉइड्स और रिप्रोडक्टिव पॉलिप। और तो ये इनमें सेक्सुअली प्रोड्यूसिंग मेड्यूसी हो सकते हैं, ठीक है, या इन्हें हम गोनोफोर्स कह सकते हैं। तो गोनोजॉइड्स हमेशा बनाएंगे सेक्सुअली, अ, प्रोड्यूसिंग, अ, रिप्रोड्यूसिंग मेड्यूसी को, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि पॉलिप में तीन टाइप्स हैं, गैस्ट्रोजॉइड्स, डेक्टाइलोजॉइड्स एंड गोनोजॉइड्स। और साथ ही ये भी याद रखना है कि जो गैस्ट्रोजॉइड है उसका काम है फीडिंग में, डेक्टाइलोजॉइड्स का काम है प्रोटेक्शन में एंड गोनोजॉइड्स का काम है Reproduction में। इस सेगमेंट में आपको ऑर्डर साइफनोफोरा का एक सिंगल कॉर्मेडियम दिखाया गया है। तो ये एक ऐसा पोर्शन है साइफनोफोरा ऑर्डर का, एनिमल का, जिसमें कि आपको डिफरेंट डिफरेंट इसके फॉर्म्स, polymorphic forms आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। जैसे ऊपर लिखा हुआ है न्यूमेटोफोर और फ्लोट, देन आपको नेक्टोकैलिस दिखाई दे रहा है इसमें, देन फाइलोजाइड्स दिखाई दे रहा है या जिसे हम ब्रैक्ट कह रहे हैं, गोनोजाइड्स हैं, डेक्टाइलोजाइड्स हैं, और साथ ही आपको इसमें बैटरीज ऑफ निमेटोसिस्ट एक्सेट्रा आपको इसमें दिखाई गई है। इस सेगमेंट में आपको हाइड्रेक्टीनिया एक एनिमल है सिलेंट्रेट का, वो दिखाया गया है जो polymorphism शो कर रहा है। इसमें भी आपको डिफरेंट डिफरेंट इसके जॉइड्स यहाँ पे दिखाए गए हैं, जैसे आपको पॉलिप फॉर्म में दिखाया गया है यहाँ पे गैस्ट्रोजॉइड, और इसके अलावा इसमें मेड्यूसी डेवलप हो रहे हैं इसके गोनेंजियम से, टेंटिकल्स आपको दिखाई दे रहे हैं इसके पॉलिप के जो फ्री एंड है उसमें, ठीक है। तो इस तरह से ये आपके जो मॉडिफिकेशंस हैं जो इसके polyps के, वो आप लोगों को यहाँ पे दिखाए गए हैं।
इस सेगमेंट में आपको मेड्यूसी के क्या-क्या मॉडिफिकेशंस हो सकते हैं, यानी कि उसके कौन-कौन से अलग-अलग polymorphic form हो सकते हैं, इंडिविजुअल्स हो सकते हैं, वो यहाँ पे दिखाया गया है। तो नंबर वन पे जैसे लिखा हुआ है नेक्टोफोर और नेक्टोकैलिक्स, इनको स्विमिंग जॉइड्स भी कहा जाता है। तो ये हमने पीछे अभी देखा था, जस्ट एक फिगर मैंने आपको दिखाया था, उसमें दिखाया था नेक्टोकैलिक्स। तो ये जो है एक मस्कुलर बेल की तरह का है, आपने एक गोल स्ट्रक्चर देखा था जिसमें कि किसी भी तरह का मैन्यूब्रियम नहीं होता है और ना ही टेंटिकल होते हैं, ठीक है। तो अभी हम आगे फिर से उस फिगर को एक बार और देख के रिवाइज करेंगे। इसके बाद सेकंड में देखिए न्यूमेटोफोर और फ्लोट, तो जो कि इसके नाम से ही पता चल रहा है फ्लोट यानी कि ये तैरने में इससे हेल्प होती है इस एनिमल को, उस पूरी कॉलोनी को। तो ये ब्लैडर की तरह का एक medusa है जिसमें कि गैस भरी होती है। थर्ड है इसका फॉर्म फाइलोजॉइड्स और ब्रैक्ट कहते हैं इसको। ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है और इसके अंदर जो निमेटोसिस्ट हैं वो भरे होते हैं। तो ऑब्वियस है कि निमेटोसिस्ट हैं तो उनका काम इसके प्रोटेक्शन में है। देन लास्टली गोनोफोर। गोनोफोर का काम जैसे नाम से ही पता चल रहा है, ये रिप्रोड्यूसिंग जो इसका फॉर्म है वो है, यानी कि इससे विच में भी आइदर मेल या ये तो ये मेल हो सकते हैं, या जिससे कि ये या तो स्पर्म बनाएंगे या फिर फीमेल प्रोड्यूसिंग ओवा को बनाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया इसका गोनोफोर। चलिए आगे एक बार फिर से हम उस फिगर को देख लें और इन सारे जो इसके फॉर्म्स है उसको एक बार फिर से रिवाइज कर लें। तो आपको सिर्फ याद रखना मेड्यूसी में इसके चार फॉर्म है, नेक्टोफोर, न्यूमेटोफोर, फाइलोजॉइड्स एंड गोनोफोर, और इनके जो डिफरेंट फंक्शंस हैं वो हम लोगों ने अभी पढ़ ही लिए हैं। सो फ्रेंड्स, इस सेगमेंट में आपको फिर से जो इसके मॉडिफिकेशंस ऑफ मेड्यूसी है वो यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं। नंबर वन पे जैसा लिखा है नेक्टोकैलिक्स, तो आप देख सकते हैं इसमें किसी भी तरह का माउथ नहीं है, ना ही टेंटिकल है और एक गोलाकार टाइप ये स्ट्रक्चर है। इसके बाद सेकंड में देखिए न्यूमेटोफोर, जो कि इसके फ्लोट की तरह ये इसको फंक्शन इसका इसी तरह का है, तो सेकंड न्यूमेटोफोर। थर्ड है इसका फाइलोजाइट्स, जिसको कि हम ब्रैक्ट भी कह रहे हैं, एंड फोर्थ है गोनोजॉइड। इसके अलावा भी आपको इसमें पॉलिप के जो दूसरे मॉडिफिकेशंस है वो भी यहाँ पे दिखाए गए हैं मेड्यूसी के अलावा। इस सेगमेंट में आपको physalia का एक सिंगल कॉर्मीडियम दिखाया गया है जिसमें कि आप उसके डिफरेंट जॉइड्स फॉर्म, उसके polymorphic form को आसानी से देख सकते हैं। चलिए अब देखते हैं पैटर्न्स ऑफ polymorphism, यानी कि एक पर्टिकुलर कॉलोनी में किस किस तरह का पैटर्न हो सकता है polymorphism का, यानी कि किस किस तरह के उसमें जॉइड्स मिल सकते हैं। तो सबसे पहले है डाइमॉर्फिक। तो जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है डाइमॉर्फिक यानी कि जो कॉलोनीज सिर्फ दो तरह के या दो टाइप्स के जॉइड्स को या इंडिविजुअल्स को शो करेंगे उसे हम कहेंगे डाइमॉर्फिक polymorphism.
तो इसमें बेसिकली जो गैस्ट्रोजॉइड्स हैं या हाइड्रेंट्स भी इनको कहा जाता है, और ये बेसिकली एसेक्सुअल बडिंग, बडिंग के थ्रू ये सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग मेड्यूसी को फॉर्म करते हैं या गोनोफोर्स को फॉर्म करते हैं। तो उस तरह के ये इंडिविजुअल्स हैं और इसमें सिर्फ दो ही तरह के इंडिविजुअल्स होने की वजह से इसको हम कहेंगे डाइमॉर्फिक टाइप ऑफ पैटर्न, ठीक है। और इस पूरे फिनोमिनन को हम कहेंगे डाइमॉर्फिज्म। इस सेगमेंट में आपको ओबेलिया दिखाया गया है जो कि dimorphic pattern of polymorphism show करता है। तो आप इसमें आसानी से इसके दो फॉर्म्स आप आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। तो, अ, जैसे इसमें लिखा हुआ है गोनोथिका, ये आपको दिखाया गया है, साथ ही आपको इसमें पॉलिप फॉर्म भी दिखाया गया है। तो ये, अ, एक एग्जाम्पल है जो डाइमॉर्फिज्म, अ, को शो करता है, यानी कि डाइमॉर्फिक पैटर्न ऑफ polymorphism को शो करता है। Example is Obelia. Second type of pattern polymorphism का ट्राइमॉर्फिक, उम, पैटर्न है। इसमें हम देखते हैं कि जो कॉलोनी है उसमें तीन तरह के इंडिविजुअल्स होंगे। तीन तरह के इंडिविजुअल्स होने की वजह से हम उसे कहेंगे ट्राइमॉर्फिक। और इसका जो एग्जाम्पल है वो है प्लूमुलेरिया। और इसमें बेसिकली आपको गैस्ट्रोजॉइड्स देखने को मिलेंगे, गोनोजॉइड्स देखने को मिलेंगे एंड डेक्टाइलोजॉइड्स, ठीक है। तो गैस्ट्रोजॉइड्स इनका काम है फीडिंग में, गोनोजॉइड्स का काम है Reproduction में, यानी कि जिससे कि फाइनली मेड्यूसी फॉर्म होते हैं, एंड डेक्टाइलोजॉइड्स जिससे कि आगे ये प्रोटेक्शन में काम करते हैं और ये नॉन फीडिंग होते हैं। ओके, तो आपको ये याद रखना है और इनमें साथ ही निमेटोसिस्ट भी होंगे। तो सेकेंड टाइप ऑफ पैटर्न है trimorphic. Third type of pattern जिसे हम कहेंगे पॉलीमॉर्फिक। पॉलीमॉर्फिक यानी कि जब, अ, जब तीन से भी ज़्यादा अगर इंडिविजुअल्स, अ, किसी कॉलोनी में रहते हैं तो उसे हम कहेंगे पॉलीमॉर्फिक, ठीक है। पॉलीमॉर्फिक के एग्जाम्पल जैसे हाइड्रेक्टिनिया है, इसमें पांच तरह के पॉलिप आपको दिखाई देते हैं और ये सभी जो polyps हैं ये अलग-अलग फंक्शंस के लिए स्पेशलाइज्ड हैं। जैसे गैस्ट्रोजॉइड्स होता है, इसमें गैस्ट्रोजॉइड आपको पता ही है अभी कि ये फीडिंग में इसका फंक्शन है। इसी तरह से स्पाइरल डेक्टाइलोजॉइड्स, इसका काम प्रोटेक्शन में है। देन लॉन्ग सेंसरी टेंटाकुलोजॉइड्स, इनका काम जो है सेंसरी सेल्स हैं ये। इसी तरह से स्केलेटोजॉइड्स हैं, ये स्पाइनी प्रोजेक्शंस हैं काइटिन की बनी हुई। और गोनोजॉइड्स लास्टली, इसका काम जो है मोस्टली Reproduction में, ठीक है। तो इस तरह से जो पॉलीमॉर्फिक फॉर्म्स हैं उसमें तीन से भी ज़्यादा जब इंडिविजुअल्स एक साथ में रहते हैं तो उसे हम कहेंगे पॉलीमॉर्फिक पैटर्न ऑफ, अ, polymorphism. और इसका जो एक्सट्रीम एग्जाम्पल देखने को मिलता है वो ऑर्डर साइफनोफोरा में, जिसमें कि आपका physalia आता है, और दूसरा ऑर्डर है कॉन्ड्रोफोरा, तो इसमें इसका एग्जाम्पल है पॉर्पिटा। तो ये इसके जो ऑर्डर हैं ये शो करते हैं पॉलीमॉर्फिक पैटर्न ऑफ polymorphism.
इस फिगर में आपको पॉलीमॉर्फिक पैटर्न शो करने वाले एग्जांपल हाइड्रेक्टीनिया को दिखाया गया है। तो आप यहाँ पे उसके डिफरेंट फाइव जॉइड फॉर्म आप देख सकते हैं, number one, two, three, four and five. तो नंबर वन पे जैसे दिखाया गया गैस्ट्रोजॉइड्स, टेंटिकल्स के साथ में माउथ है उसमें। उसी के बाद सेकंड में आप देखेंगे स्पाइरल डेक्टाइलोजॉइड्स, इनका कम प्रोटेक्शन में। देन आप थर्ड में देखिए टेंटाकुलोजॉइड्स हैं, इसी तरह से स्केलेटोजॉइड्स हैं फोर्थ में, और फिफ्थ में गोनोजॉइड्स हैं। तो ये एग्जाम्पल है पॉलीमॉर्फिक पैटर्न ऑफ polymorphism का। इस सेगमेंट में आपको physalia एनिमल दिखाया गया है, ये ऑर्डर साइफनोफोरा को बिलोंग करता है। तो यहाँ पे भी ये भी जो है polymorphic pattern of polymorphism show कर रहा है। तो आप इसके डिफरेंट जो जॉइड्स हैं उनको यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं। चलिए अब लास्टली देखें ओरिजिन ऑफ polymorphism की polymorphism का ओरिजिन कहाँ से माना जाता है। तो जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है कॉलोनीज ऑफ साइफनोफोरा, यानी कि जो ऑर्डर साइफनोफोरा है ये मोस्ट स्पेशलाइज्ड जो है फॉर्म्स है या उसको रिप्रेजेंट करने वाले हैं क्लास हाइड्रोजोआ के, ठीक है। तो इसमें हाईएस्ट डिग्री ऑफ polymorphism देखने को मिलता है, जिसमें कि आपको मोस्टली मेड्यूसॉइड और पॉलीपॉइड फॉर्म्स इसमें आपको देखने को मिलते हैं। तो इस तरह से कि ओरिजिन जो polymorphism का है वो क्या पॉलिप से हुआ है या फिर मेड्यूसॉइड फॉर्म पहले आया, ये बिल्कुल उस तरह का है कि पहले मुर्गी आई या अंडा आया, यानी कि पहले पॉलिप फॉर्म आया या फिर मेड्यूसॉइड फॉर्म आया, या मेड्यूसॉइड फॉर्म बाद में आया या पॉलिप फॉर्म पहले आया। तो इस बारे में एक डिबेट है ये। तो इसके लिए दो व्यू लोगों ने दिए हुए हैं कि जो पहले है वो पॉलिप आए हैं या फिर मेड्यूसी आए हैं। तो इसके बारे में जो पहला व्यू है उसके अकॉर्डिंग एंसेस्ट्रल सीलेंट्रेट्स जो कि हाइड्रा की तरह के जिनमें polyps थे, इनका उद्भव माना गया गैस्ट्रिया से हुआ और इन्होंने ही पानी में रहने वाली कॉलोनी का एसेक्सुअल बडिंग के थ्रू निर्माण किया और इस तरह ये एक ही जगह रहने वाली कॉलोनी का इन्होंने निर्माण किया और साथ ही इन्हीं से जो है आगे medusa मॉडिफाई हुए। तो ये माना गया कि जो इनका medusa जो मॉडिफाई हुए ये एक तरह से सेक्सुअल Reproduction को शो करते हैं और खुले समुद्र में फिर ये अपना जीवन जीने लगे। तो ये पहला एक व्यू है जिसमें कि ये माना गया कि जो medusa है वो बाद में आया और जो पॉलिप है वो पहले आया। तो इस तरह से इनमें डिवीजन ऑफ लेबर होने की वजह से जो ये हाइड्रोइड कॉलोनी थी ये पॉलीमॉर्फिक कॉलोनी बन गई। दूसरे व्यू के अनुसार जिसे कि ब्रुक ने 1886 में दिया और इसे सबसे ज़्यादा मान्यता मिली, और इसके अनुसार जो एंसेस्ट्रल सीलेंट्रेट्स थे और ये पहले प्रिमिटिव मेड्यूसी लाइक थे इसके अनुसार, ठीक है, कि जो एंसेस्ट्रल सीलेंट्रेट्स हुआ करते थे ये दरअसल प्रिमिटिव लाइक मेड्यूसी थे और इनका उद्भव मेटागेस्ट्रिया से हुआ। और ये मेटागेस्ट्रिया से इनका उद्भव कैसे हुआ बता रहा है कि जैसे जैसे इसमें टेंटिकल डेवलप हो गए, ठीक है, टेंटिकल डेवलप हुए और साथ ही ये आज़ादी से तैरने वाले ये एनिमल्स बने। तो इस तरह से जो polymorphism है वो पहले उसमें मेड्यूसी पहले आए, कहने का मतलब है इस व्यू के अकॉर्डिंग, और पॉलिप बाद में बने। तो इसका अनुसार जो हक्सले हैं, हक्सले साइंटिस्ट हैं और इनके साथ और भी साइंटिस्ट थे, तो उनके अनुसार जो पॉलीपॉइड स्टेज है वो दरअसल एक इसको माना गया कि एक लार्वल स्टेज है, और इस लार्वल स्टेज से फिर बाद में मेडुसाइड फॉर्म बने, और इसी से जो ये polymorphism वाला जो फॉर्म है सिलेंट्रेट्स में जो देखने को मिलता है वो दरअसल मेडुसाइड फॉर्म से देखने को मिलता है, ये इनका कहना है। और बाद में फिर मोजर ये और साइंटिस्ट हैं, इन्होंने फिर ये पाया कि जो ऑर्डर साइफनोफोरा है इसमें सबसे ज़्यादा जो पॉलीमॉर्फिक polymorphism जो देखने को मिलता है वो दरअसल इन कॉलोनीज में फिर से डिफ्रेंशिएशन हुआ, जिसकी वजह से पॉली पर्सन हुए। ये कॉलोनी जो है पॉली पर्सन यानी कि बहुत सारे अलग अलग तरह के उसमें जॉइंट्स देखने को मिले। तो इस तरह से ये दो व्यू हैं जिनके अकॉर्डिंग पहले व्यू के अकॉर्डिंग polyps पहले आए, लेकिन जो दूसरा व्यू है उसके अकॉर्डिंग मेड्यूसी पहले बना, ठीक है। और ये जो दूसरा व्यू है इसको सबसे ज़्यादा मान्यता मिली हुई है। तो ये है आपका पूरा आज का लेक्चर polymorphism in coelenterates. इस सेगमेंट में आपको स्टेफेलिया एक और यहाँ पे एनिमल दिखाया गया है, पॉलीमॉर्फिक एनिमल दिखाया गया है जो कि यहाँ पे polymorphism शो कर रहा है। तो आप इसमें भी आप डिफरेंट polymorphic form आप देख सकते हैं। इस सेगमेंट में आपको एक बार फिर से हाइड्रेक्टीनिया दिखाया गया है जो कि polymorphic form of polymorphism ये शो करता है। तो आप यहाँ पे पांच तरह के अलग अलग इसके polymorphic form यहाँ पे आप देख सकते हैं। आप एक बार फिर से इसको रिपीट कर सकते हैं। सो फ्रेंड, इसी के साथ ही आपका आज का लेक्चर polymorphism in coelenterata यहीं पे ख़त्म होता है। आई होप कि ये लेक्चर आपको समझ में आया हो, और अगर नहीं समझ में आया है तो आप इसको दोबारा से सुने और इसमें जो notes दिए गए हैं उसको लिख लें, यही आपके notes हैं। क्योंकि आप लोग बार बार मुझे कमेंट बॉक्स में आप कहते हैं कि हमें notes कैसे मिलेंगे, कहाँ से मिलेंगे, तो यही आपके notes हैं। इसी वजह से इस चैनल का नाम tension gone notes रखा गया है, ताकि आप लोगों की जो टेंशन है notes बनाने की वो यहाँ से पूरी तरह से दूर हो जाए, ठीक है। तो ओके, अपना स्टडी करिए और अच्छे से अपने एग्ज़ाम दीजिए और खूब अच्छे नंबर लाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Okay, thank you.